यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में जामा मस्जिद की संपत्ति और इससे जुड़े आर्थिक व्यवहार में कथित हेराफेरी को लेकर आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। इसी कड़ी में एक संपत्ति से जुड़े मामले में एक खुलासा सामने आया है। पेश दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की यह रिपोर्ट।
हाल ही में पूर्व पार्षद जावेद पहलवान ने जामा मस्जिद की मिल्कियत वाले एक मकान को लेकर एक शख्स का नाम लिया था। ऐसे में संबंधित शख्स शेख जी शेख जमाल के बेटे हनीफ शेख ने जावेद पहलवान के दावे का खंडन करते हुए सामने आकर उस मकान से जुड़ी जानकारी देते हुए बताया कि संबंधित संपत्ति से उनका कोई लेना देना नहीं है।
कल जावेद पहलवान ने ये कहा कि एक जामा मस्जिद की प्रॉपर्टी शेख जी शेख जमाल के नाम पर है। शेख जी जमाल, शेख जी शेख जमाल वो मेरे पिताजी है और वो जामा मस्जिद का घर है, ऐसा अवाम दिग्रस की जनता बोल रही है। वो घर हमने तिरानवे चौरानवे में अंदाजी एक वो घर वापस करे और वो घर वापस करे हमने रफ़ीक पहलवान खुर्शीद बानो को इनको हमने वापस करे। वो घर से हमारा कोई संबंध नहीं। और डिग्रस के अवामों को मैं इस माध्यम से बताना चाहता हूँ कि वो घर में मेरे जो पिताजी के सिर्फ नाम पर रिकॉर्ड परमाने घर था वो, लेकिन हमारा घर वो था नहीं, वो घर मस्जिद का था और हमने मस्जिद उनको दे दिया। उसके बाद में वो घर उन्होंने किसको दिए ये हमें पता नहीं है।
किसने करके दिया वो?
वो वो घर मरीमा मंदिर के पास है बोलते, देवस्थान के पास, वो घर मुझे भी नहीं मालूम।
किसने दिया
वो करके पहलवान ने, वहाँ पहलवान जी ने एक रुपये में नगर परिषद के हर्रास में घर लिए थे बोलते, और मेरे पिताजी वहाब पहलवान के मामा थे। वो घर फिर ऐसा मेरे पिताजी के नाम पर आया और वो पिताजी के नाम पर आने के बाद वो हमने तिरानवे चौरानवे में हमारे घर को माननीय रफ़ीक पहलवान खुर्शीद बानो ये आए और उस टाइम में मेरे पिताजी बीमार थे, पैरालिसिस अटैक आया हुआ था। मेरा बड़ा भाई और मैं मेरे पिताजी के साथ वहाँ खुद मौजूद खरीदी बिक्री में हम खुद गए थे और जाने के बाद में हमने उनको मेरे पिताजी ने खरीदी करके उनको दे दिए और उसमें मेरे पिताजी का भी इंतकाल होगा और मेरे बड़े भाई का भी इंतकाल होगा। और वो जो जावेद पहलवान साहब ने जो आरोप लगाए, ये आरोप मैं खंडन कर रहा। मेरे पिताजी का शेख जी शेख जमाल का वो जगहों से कोई संबंध रहा नहीं। और दिग्रस के तमाम मुसलमानों से मेरी गुजारिश है कि हमने कोई मस्जिद का और किसी का हमने कोई एक पैसा हमने घर किसी का लिए नहीं और हमने उसका गलत फ़ायदा उठाए नहीं।
इसके अलावा हाल ही में जामा मस्जिद ट्रस्ट के पदाधिकारियों पर लग रहे आरोपों का गौस खान लाला ने मीडिया में बयान देकर समर्थन किया था, जिसके बाद जावेद पहलवान ने पलटवार किया था। ऐसे में गौस खान लाला ने फिर से जावेद पहलवान की हठधर्मी पर सवाल खड़े करते हुए भवानी मंदिर परिसर में खेत की जमीन एलआईसी के सामने वाले दारुल उलूम के बारे में खुलासा किया।
भाई कल जो मेरे पर इल्ज़ाम लगाए गए जावेद ने, उसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ। उसने बोला कि मस्जिद का अठारह एकड़ खेत भवानी के पीछे है, जबकि वो भवानी के पीछे नहीं है, वो बहुत एलिवर है। और उसने ये भी बोला कि सात बारह आज मस्जिद के नाम पर है और वो मक्ते से लिया हुआ है। तो भाई तीस साल हो गए, उसकी एक आधी पावती ला कर देना तू मक्ते की, एक पावती ला कर दे, तीस साल से जो खेत खा रहा तेरा नाना, उसकी पावती ला कर देना। पावती ला कर देगा तो मैं अपनी गलतियों को वापस ले लूँगा, मैं गुनहगार लोगों के सामने सारे डिग्रस वालों से माफ़ी मांग लूँगा। दूसरा एलिगेशन उन्होंने ये लगाया कि भाई उस मदरसे से एलआईसी के सामने की जगह के ऊपर, मदरसे के ऊपर में मेरा कुछ लेना देना नहीं है। तो भाई ज़रा जाके रजिस्ट्रेशन नंबर देख ले मदरसे का, किसके नाम पर है, वहाँ पे नंबर है, जाके देख ले। अब इतना झूठ क्यों बोलता है? सच तो बोली, अल्लाह के घर के मसला है ना, कोई तेरी मेरी घर की प्रॉपर्टी नहीं है ना ये, ये तमाम तमाम आवाम की प्रॉपर्टी है, मुसलमानों की प्रॉपर्टी है, अल्लाह के घर की प्रॉपर्टी है, उसके लिए झूठ मत बोलूँ। और एक जो था मरी माँ का, जो खेत घर तुमने नहीं बेचे बोले, शेख जी ने बेचे बोले, शेख जी तेरे नाना के मामू थे और तेरे मामा की अंजुमन स्कूल में चपरासी थे, और गरीब था बेचारा, कपड़े फटे हुए रहते थे। वो अगर तेरे नाना की बात जब अध्यक्ष था, जब उसने करके दिया, इससे पहले तेरे नाना का वहाँ क्लब था सुकड़ कर उसका वो क्लब था, जबकि मंदिर वालों ने कंप्लेंट करने के बाद में भी तेरे नाना ने वो क्लब बंद नहीं किया। मरी माँ का मंदिर लगा हुआ है, गांव में बड़ा इंतशार पैदा हो रहा था। हम लोगों ने जाकर बोले कि भाई क्लब तो बंद कर दे। जब जाके वो क्लब बंद हुआ तो तेरे नाना ने देखा कि अब इसको कैसा करना चाहिए, क्योंकि उसके ही पास पंद्रह साल से था वो, ना उसने टैक्स भरा, ना उसने इलेक्ट्रिक बिल भरा, क्लब चलाया वहाँ पर, मर गया। मेरे को उसकी गीबत करनी नहीं है, लेकिन वो घर मस्जिद का है ना, जो तेरे मामू ने तेरे सास ने बेचे, और तू झूठ बोल रहा। उसके बाद में चौपन हजार रुपये तूने बोला कि रफीक पहलवान ने चौपन हजार रुपये काजी साहब को पेमेंट किया। इससे पहले कब पेमेंट किया तूने काजी? कौन से काजी का पेमेंट किया? जो काजी को 2021 में निकाला गया, उसके हमारे पास सबूत है, उसकी सही है। वो निकल जाने के बाद में उसको पगार का मतलब क्या आता है भाई? साठ हजार रुपये सोना वाले से लेकर दे दिया।
जामा मस्जिद से जुड़ा संपत्ति का विवाद बेशक जांच का विषय है, वक्त वक्त पर इसकी हकीकत सामने आएगी ही, लेकिन फिलहाल यह मामला आरोप और प्रत्यारोप और तोहमत की अंतहीन लड़ाई की ओर अग्रसर हो चुका है। इसका विवाद का निपटारा नूरा कुश्तियों से नहीं, सिर्फ और सिर्फ न्यायिक और संवैधानिक तरीके से ही किया जा सकता है। ऐसे में ट्रस्ट के पदाधिकारियों, उनके समर्थकों और ट्रस्टियों पर आरोप लगाने वालों को नैतिक, सामाजिक बर्ताव सहित अमन पसंद शहरवासियों का भी ध्यान रखना चाहिए, ताकि भविष्य में यह चिंगारी आग की शक्ल ना इख्तियार कर ले। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।